तो कैसे मेरे भाइयों, मैं हाजिर हूँ नए वीडियो के साथ। अगर आप ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गए हैं कि आपको loan flat rate of interest पे चाहिए या रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पे चाहिए, तो आप सही वीडियो पे क्लिक किए हैं। तो मैं यहाँ पे पूरा डिटेल्स आपको दिखाऊंगा कि कौन सा आपको सस्ता पड़ेगा अगर आपने थंबनेल देख के यहाँ पे क्लिक किया है तो। बहुत ही सिंपल है। अब देखिए दोनों में डिफरेंस ज़्यादा कुछ नहीं होता है, बस डिफरेंस इतना है, बस सिंपल वर्ड्स में अगर मैं समझाऊँ, जो भी अमाउंट का आप लोन ले रहे हैं, तो अगर आप मान लीजिए टेन परसेंट के INTEREST RATE पे आप लेते हैं, तो अगर आप फ्लैट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे टेन परसेंट लेंगे तो वो आपको ज़्यादा पड़ेगा, और रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लेंगे तो वो आपको कम पड़ेगा, ठीक है। तो मैं दोनों चीज़ें आपको you know, अ, यहाँ पे करके दिखाऊंगा, बहुत ही सिंपल है। क्या करना है, यहाँ पे जस्ट सर्च करना है, या मैं इस लिंक का यहाँ पे एप्लीकेशन दे दूंगा आपको, आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं। नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, फ्लैट रेट ऑफ इंटरेस्ट और reducing rate of interest calculator आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, जो ग्रो आपका है, जैसे कि आप लोगों को, आप लोग बहुत फेमिलियर होंगे इससे, आ, बहुत घोटाले कर रहे हैं आजकल ये लोग। तो ठीक है, अभी हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो यहाँ पे देख पाएंगे, अभी देखिए जैसे कि मैं आपको सिंपल एग्जांपल समझाने के लिए वन लाख का यहाँ पे पहले ही हमारा डिफ़ॉल्ट अमाउंट है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट मैं यहाँ पे क्या दिया हूँ, टेन परसेंट दिया हूँ, ठीक है। अब ये समझाने के लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, और मंथली मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूँगा, और यहाँ पे मान लीजिए मैं वन ईयर के लिए या ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए ले रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा ट्वेंटी फोर, ओके, कुछ इस तरीके से, या नहीं तो मैं ट्वेल्व ही मेंशन कर देता हूँ ताकि वन ईयर का हमारा करेक्टली आ जाए। ईयर के हिसाब से भी आप कर सकते हैं, दोनों सेम है, ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं आएगा। तो अब देखिए मैंने वन लाख, वन लाख अमाउंट लिया है यहाँ पे टेन परसेंट के INTEREST RATE पे। अब देखेंगे यहाँ पे देखेंगे, अगर ध्यान देंगे फ्लैट रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे कितना है, मंथली हमारा नाइन थाउजेंड है, और रिड्यूसिंग बैलेंस इंटरेस्ट का यहाँ पे देख पाएंगे एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड है। अब इतना फ़र्क क्यों है? अब ये फ़र्क होने का वजह ज़्यादा कुछ नहीं है, बस फ़र्क इतना है, अगर आप रिड्यूसिंग बैलेंस इंटरेस्ट पे लेते हैं, मतलब क्या होता है कि जब भी आप अपनी फर्स्ट ईएमआई करते हैं, सेकेंड ईएमआई करते हैं, या ईयरली जितना भी अमाउंट आपका एक्यूमुलेट होता है, ओके, जो ईएमआई आप भर रहे हैं उसके बाद जो पेंडिंग अमाउंट है उस पर आपको इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। तो रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट ऐसे काम करता है। और फ्लैट रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या होता है कि आपका ईयरली पहले ही डिसाइड हो जाएगा कि आपका टेन परसेंट रहेगा, you know overall year. अगर आप टू ईयर्स के लिए रहे हैं तो ट्वेल्व, जैसे यहाँ पे ट्वेल्व मंथ्स के लिए लिया हूँ, तो यहाँ पे ट्वेल्व मंथ्स के लिए ओवरऑल यहाँ पे देखिए पहले ही टेन थाउजेंड ऐड हो जाएगा, और उसके बाद हम उसको मंथली ईएमआई में भरते रहेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे देख पाएंगे जो टोटल अमाउंट हमने पे किया वन लाख टेन थाउजेंड है, और इसका देखेंगे वन लाख फाइव थाउजेंड है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए टोटल इंटरेस्ट हमने जो हमारा फ्लैट रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसमें हमने ज़्यादा पे किया है, कंपेयर करें रिड्यूसिंग बैलेंस इंटरेस्ट पे, यहाँ पे देख पाएंगे तो तकरीबन you know sixty five percent हमने यहाँ पे कम किया है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। तो यहाँ पे एग्जैक्टली फिफ्टी होता है, तो फाइव फाइव हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे ज़्यादा है फिफ्टी से, तो फिफ्टी फाइव परसेंट बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पे देख पाएंगे तो कुछ इस तरीके से you know reducing balance interest काम करता है। और यहाँ पे देखिए INTEREST RATE भी आप देखेंगे तो यहाँ पे ग्राफ की वजह से भी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है, तो आपको सिंपली क्या करना है, जब भी, भी आप लोन ले, ठीक है, तो आपको इस वेबसाइट पे चले जाना है। मैं वेब, इस वेबसाइट का लिंक दे दूंगा आपको, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। ये बहुत ही you know बढ़िया वेबसाइट है, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे बढ़िया है ये। अब देखिए वन लाख मैंने समझ लीजिए मुझे लोन लेना है, ठीक है, मैं वन लाख दूंगा, ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए ले रहा हूँ मैं।
और यहाँ पे मैं मेंशन करूँगा you know flat rate of interest, तो मैं यहाँ पे बोलूँगा 15 या जो भी हो। अब जैसे कि अगर कोई बैंक आपको बोल रही है सर हम 16% FLAT rate of interest पे दे रहे हैं, और कोई दूसरी बैंक है जो आपको बोल रही है सर हम 18 या 19% FLAT rate of interest पे दे रहे हैं, तो ठीक है, आपको कौन सा सेलेक्ट करना चाहिए? तो आपको हमेशा रिड्यूसिंग BALANCE RATE पे ही सेलेक्ट करना है। ये नंबर आपको नहीं देखना, नंबर ज़्यादा ही हैं लेकिन जब भी आप लोन लेंगे तो उस पर फ़र्क पड़ता है। अब देखिए मैंने ये डाल दिया, अब दोनों का एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे दिखेगा, FLAT INTEREST RATE और यहाँ पे देखिए रिड्यूसिंग BALANCE INTEREST RATE। तो अगर आप देखेंगे FLAT INTEREST RATE मैंने 16 दिया था, लेकिन अगर फ्लैट को हम रिड्यूसिंग में कन्वर्ट करें तो ये एग्जैक्टली उसका डबल चले जा रहा है, ठीक है, डबल नहीं थोड़ा कम है लेकिन एज्यूम कर रहे हैं डबल चले जा रहा है। लेकिन अगर आप वहीं देखेंगे 18% रिड्यूसिंग पे मैं लिया हूँ तो ये सिर्फ 9% फ्लैट में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। और हमारी ईएमआई देखिए यहाँ पे 5500 आएगी, यहाँ पे 4900 आएगी, और जो हमने टोटल इंटरेस्ट देखेंगे FLAT RATE OF INTEREST पे पे किया है वो 32 है, और यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट जो यहाँ पे है वहाँ पे देख पाएंगे 19 ही है। तो आपको हमेशा इससे जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे देख पाएंगे अगर आप FLAT RATE OF INTEREST पे लेते हैं तो आपको 12,000 एक्स्ट्रा पड़ेगा, और यहाँ पे देखिए 12,000 आपका सेव होगा। टोटल अमाउंट आप भरेंगे 19,000 एक्स्ट्रा और यहाँ पे भरेंगे 32,000 एक्स्ट्रा, ठीक है। अग-, अगर आपको ये भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप क्या यहाँ पे मैनिपुलेशन कर सकते हैं डेटा के साथ। आप जैसे कोई बैंक बोल रही है 15% पे हम दे रहे हैं, ठीक है, और कोई अलग बैंक है, कोई अलग प्रोवाइडर है जो बोल रहे हैं सर हम 15 पे नहीं 20% रिड्यूसिंग पे दे रहे हैं, तभी भी अगर आप इसको भी सेलेक्ट करते हैं 20% रिड्यूसिंग पे भी, तभी भी आपको देखिए ये नंबर ज़्यादा दिख रहा है, लेकिन अगर आप ओवरऑल ईएमआई कैलकुलेट करने जाएंगे तो वो भी आपकी कम है, 400 रुपये कम है, यहाँ पे देख पाएंगे। टोटल इंटरेस्ट जो पे किए हैं आप देख पाएंगे 30,000 है यहाँ पे, और यहाँ पे two two, uh, twenty two thousand one sixty है। और यहाँ पे देख पाएंगे जो हमने टोटल अमाउंट सेव किया है, जो हमारा रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट है, BALANCE RATE है, उस पे बेसिस पे 7,000 हमने से you know save किया है, ठीक है। तो आपको हमेशा FLAT RATE OF INTEREST से ज़्यादा पड़ता है। मेरे बोलने का मतलब है अगर FLAT RATE OF INTEREST fix rate of interest पे आप लेंगे तो ये हमेशा आपको ज़्यादा पड़ेगा अगर आप कंपेयर करेंगे रिड्यूसिंग पे तो। अब देखिए अगर इसको इक्वलाइज़ करना है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, 25 बोलता हूँ, 25 पे भी अब देखिए re-, reducing rate of interest अगर मैं 25 भी करता हूँ तभी भी ये जाके इसको मैच नहीं कर पा रहा है FLAT RATE OF INTEREST को, ठीक है। तो ये नंबर हमेशा आपको ज़्यादा दिखेगा, उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने जैसे कि एक्सप्लेन किया कि जब आप 1 लाख लोन लेते हैं 24 मंथ्स के लिए तो आपका जो 15% रहेगा FLAT RATE OF INTEREST वो ऐड हो जाएगा पहले ही, और उसके बाद उसको डिवाइड कर दिया जाएगा 24 से, और जो आपकी ईएमआई बनेगी ये है। लेकिन रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या होता है, ये ईयरली जितना भी पैसे आप भर रहे हैं, जैसे ईएमआई आप भर रहे हैं तो उसके बाद जो पेंडिंग ईएमआई है, जो पेंडिंग, uh, you know, uh, amount रहता है, जो प्रिंसिपल अमाउंट रहता है, उस पर ये इंटरेस्ट लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप उस हिसाब से कैलकुलेट करेंगे तो ये आपको हमेशा कम ही पड़ेगा, ठीक है। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, आप FLAT RATE OF INTEREST डालेंगे तो इसका कन्वर्जन आपको देखिए रिड्यूसिंग में 26 पड़ेगा यहाँ पे दिखा रहा है, और रिड्यूसिंग का अगर 25% कोई बैंक बोल रही है तो वो आपको फ्लैट में 14% पड़ेगा, तभी भी ये कम ही है, ठीक है। अब इसको मैच करने के लिए अगर मैं ट्वेंटी सेवन दूंगा ज़्यादा हो रहा है, ट्वेंटी सिक्स देता हूँ तब जाके ये इसके अकॉर्डिंग मैच हो पाएगा, ठीक है। तो fifteen percent flat rate of interest is equal to twenty six point five reducing balance rate. तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आपको इससे भी रिलेटेड कोई डाउट है, सवाल है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आपको ज़्यादा कैलकुलेशन वगैरह नहीं है, आपको सीधे इस वेबसाइट पे आना है, आप जाके यहाँ पे इजीली कैलकुलेट करके अपना चेक कर सकते हैं। ज़्यादा कैलकुलेशन वगैरह you know बहुत लोगों को समझ में नहीं आती है, तो वेबसाइट बहुत बहुत बढ़िया है, आपको कन्वर्ट करके भी दे देगा और इजीली समझा भी देगा। तो आई होप आप लोगों को वीडियो समझ में आ गई होगी। तो एग्जाम्पल के साथ और समझाऊँ मैं, तो जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, तो पहले मैं इसको क्या करता हूँ, इसको कन्वर्ट कर देता हूँ, तब मैं अपना स्क्रीन शेयर करता हूँ आपको। जैसे कि मुझे four you know four lakh thirty thousand यहाँ पे लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फोर लाख थर्टी थाउजेंड डालूंगा और मुझे जो बैंक दे रही है वो मुझे बोल रही है कि sixteen percent rate of interest पे दे रही है, ठीक है। मैं स्क्रीनशॉट भी आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख पाएंगे sixteen percent rate of interest में अगर मैं कैलकुलेट करूँ यहाँ पे, तो आप देख पाएंगे मैंने फिफ्टी थ्री थाउजेंड यहाँ पे सेव किया है, ठीक है। और यहाँ पे देख पाएंगे जो मेरी ई एम आई आएगी ट्वेंटी वन ज़ीरो फोर आएगी, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ क्लियर है ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए। अब मैं चलता हूँ आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे मेरे स्क्रीन पे एक you know screenshot पड़ा होगा, तो I D F C bank first bank यहाँ पे मुझे लोन दे रही है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, पहले ट्वेंटी फोर मंथ्स में कन्वर्ट करता हूँ ताकि आपको ठीक से समझा पाऊँ। तो यहाँ पे देख पाएंगे ट्वेंटी फोर मंथ्स का मैंने यहाँ पे कर लिया है। तो यहाँ पे देख पाएंगे जो मेरे स्क्रीन पे देख पाएंगे आप twenty thousand nine eighty one है। तो यहाँ पे कुछ you know sixty rupees ज़्यादा है। तो यहाँ पे शायद you know sixteen point हमें बैंक दे रही है, सिक्सटीन पॉइंट पॉइंट कुछ ऐड होगा। तो यहाँ पे मैं एग्जांपल लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ कि मुझे कैसे ये कम पड़ेगा। तो मैंने you know twenty तो यहाँ पे वेबसाइट पे हमको ट्वेंटी वन दिखा रहा है, लेकिन मेरे एप्लीकेशन में यहाँ पे ट्वेंटी नाइन एटी नाइन कम ही दिखा रहा है। लेकिन ये you know आगे चल के देखेंगे तो आप प्रोसेसिंग फ़ी वगैरह भी ऐड होते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको five six thousand processing fee लगेगा, तभी भी आप बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट बचा रहे हैं। तो यहाँ पे देख पाएंगे मेरे स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से। तो जैसे कि मैंने सेलेक्ट किया फोर लाख थर्टी और यहाँ पे देख पाएंगे sixteen percent monthly reducing interest per annum, okay. तो यही मैं बोल रहा था, रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट है। और उसके बाद देखिए मैंने ये सब चीज़ें सेलेक्ट की और प्रोसीड के ऊपर क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पे देख पाएंगे मुझे you know processing फ़ी ले रहे हैं और प्रोसेसिंग फ़ी में मुझे यहाँ पे क्लेम भी मिल रहा है, मतलब तो फिफ्टी परसेंट ऑफ हो जाएगा यहाँ पे, तो मैं क्लेम भी कर सकता हूँ। और देखिए जो मेरी ई एम आई आएगी ट्वेंटी नाइन एटी नाइन है, थर्ड अगस्त को कटेगी और ये पूरे डिटेल्स हैं इसके, ठीक है। तो इस तरीके से आपको you know अगर नंबर आपको ज़्यादा दिखते हैं रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट में तो वो हमेशा कम ही रहता है। तो आपको मेक श्योर करना है हमेशा रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ही आप लोन लें अगर आपको मिल रहा है तो। लेकिन मेक श्योर करें आप उसे फ्लैट में कन्वर्ट कर लें अगर आप आपको ज़्यादा कैलकुलेशन वगैरह समझ में नहीं आती होगी तो। तो आई होप आप लोगों को पूरा डिटेल्स यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो आप जाइए इस वेबसाइट पे ज़रूर जाके चेक करिए और आपको पूरा यहाँ पे डिटेल्स देख पाएंगे और ईजिली अपने हिसाब से अपना लोन यहाँ पे ले पाएंगे आप। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो बने रहिए हमारे चैनल पे। हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक और नए ऐसे ही बैंकिंग टेक टॉपिक के साथ।